Hello friends, welcome to SEEKHSHA। कैसे हैं आप सब? I hope सभी लोग अच्छे होंगे। और दोस्तों एक इंपॉर्टेंट बात, कोविड पेंडेमिक के बारे में हम सब जानते हैं और आप सब जानते हैं कि सब कुछ अभी बहुत ओपनली सब ठीक से चल रहा है, नॉर्मली चल रहा है, पर अगर आप न्यूज़ फॉलो कर रहे हैं तो केसेस जो हैं कंटिन्यूसली बढ़ रहे हैं और आप लोगों का एग्ज़ाम है, आप लोगों ने बहुत ज़्यादा जो है सावधानी बरतनी है, ठीक है। एक महीना डेढ़ महीना बाहर नहीं जाओगे, दोस्तों से नहीं मिलोगे, कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। बीच में बीमार हो गए अगर तो तैयारी ख़राब हो जाएगी। अब कोई कह देगा कि हो भी गए तो क्या हो गया, पंद्रह दिन में ठीक हो जाएंगे। बेटा पंद्रह दिन पढ़ नहीं पाओगे और सारी की सारी तैयारी अगर पिछले छः महीने आठ महीने मेहनत की है वो सारी की सारी वैसे की वैसी ख़राब हो जाएगी, ठीक है। तो ध्यान रखना है, ठीक है जी। चलिए Industrial Relations Code 2020 का पार्ट टू जो है कवर करेंगे। ऑलरेडी एक वीडियो हम इससे रिलेटेड देख चुके हैं, उसमें हमने बाइपार्टाइट जो वर्क्स कमेटी और ग्रीवियंस रिड्रेसल कमेटी है उसको कवर किया था, तो वो वीडियो ज़रूर देख लेना, इंपॉर्टेंट है। और इस वाले वीडियो में ट्रेड यूनियंस का टॉपिक करेंगे, ट्रेड यूनियन से रिलेटेड क्या प्रोविजंस है Industrial Relations Code 2020 में, उनको देखेंगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो ये वाला रहेगा, ओके। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो रजिस्ट्रार ऑफ ट्रेड यूनियंस, तो Industrial Relations Code में एक सिंपल सा प्रोविजन रख दिया गया है कि जो स्टेट गवर्नमेंट है, यानी कि जो राज्य सरकारें हैं, वो अपॉइंट करेंगी एक पर्सन को as the registrar of trade union. इसके अलावा रजिस्ट्रार ऑफ ट्रेड यूनियंस के अलावा स्टेट गवर्नमेंट चाहे तो एक additional registrar of trade union, joint registrar of trade union, deputy registrar of trade union भी अपॉइंट कर सकती है। और ये जितनी पावर्स होंगी कि रजिस्ट्रार ऑफ ट्रेड यूनियन की क्या पावर्स होंगी, एडिशनल रजिस्ट्रार की क्या पावर्स होंगी, डेप्यूटी या जॉइंट रजिस्ट्रार की क्या पावर्स होंगी, ये सारी जो पावर्स हैं ये स्टेट गवर्नमेंट जो है इंडिविजुअली डिसाइड कर सकती है। हर स्टेट गवर्नमेंट अपने लिए इसमें रूल्स बना सकती है, ओके। तो रजिस्ट्रार ऑफ ट्रेड यूनियंस की बात हो गई। नेक्स्ट बात करते हैं रजिस्ट्रेशन ऑफ ट्रेड यूनियन की। अब कोई भी ट्रेड यूनियन अगर फॉर्म हो रही है, रजिस्ट्रार के पास तो रजिस्ट्रेशन कराने ही जाओगे ना, तो रजिस्ट्रेशन ऑफ ट्रेड यूनियन से रिलेटेड क्या प्रोविजंस है? तो रजिस्ट्रेशन ऑफ ट्रेड यूनियन में सबसे पहला इंपॉर्टेंट प्रोविजन क्या है, सात या सात से ज़्यादा लोग ट्रेड यूनियन के अप्लाई कर सकते हैं रजिस्ट्रेशन के लिए, यानी कि मिनिमम सात लोग होने चाहिए अप्लाई करने के लिए जो रजिस्ट्रार के पास जाएंगे, ठीक है। सात लोग अप्लाई करने जाएंगे। मैं ये नहीं कह रहा कि स्ट्रेंथ कम से कम सात होनी चाहिए, स्ट्रेंथ कुछ और है, स्ट्रेंथ की बात अभी आगे देखेंगे। यहाँ पर ये क्या कह रहा है कि कम से कम सात साइनीज होने चाहिए, सात लोग होने चाहिए जो रजिस्टर करने जाएंगे ट्रेड यूनियन को, सात या सात से ज्यादा, ठीक है। अब यहाँ पर और क्या लिख दिया कि भाई कोई ट्रेड यूनियन जो है वर्कर्स की रजिस्टर नहीं हो सकती until and unless at least ten percent of the workers और 100 workers whichever is less is engaged और employed in the industrial establishment, ठीक है। अब इसका एक एग्जाम्पल हम लेके चलते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर किसी एक कंपनी के अंदर, किसी एक इंडस्ट्री के अंदर 80 एम्प्लॉय हैं, तो क्या कहता है कि भाई कम से कम 10% होने चाहिए, यानी कि कम से कम 8 लोग जो हैं इस कंपनी में जो है इस ट्रेड यूनियन का पार्ट बनेंगे, कम से कम 8 वर्कर्स इस ट्रेड यूनियन का पार्ट बनेंगे तभी ये रजिस्टर हो सकती है, ठीक है। अब इस केस में 100 क्यों नहीं होगा, क्योंकि विच एवर इज लेस लिखा है, विच एवर इज लेस लिखा है, ऑलराइट। तो ये एक चीज आपने जो है अपने दिमाग में रखनी है। फॉर एग्जांपल किसी इंडस्ट्री में 2000 वर्कर काम कर रहे हैं, ठीक है। अब 2000 का 10% कितना हो गया, 2000 का 10% हो गया भाई 200। तो आप कहोगे कि सर क्या आप 200 वर्कर जब तक ट्रेड यूनियन को ज्वाइन नहीं करेंगे तब तक रजिस्टर नहीं कर सकते? नहीं, क्योंकि यहाँ पर क्या लिखा है 10% और 100। तो इस केस में अगर 100 लोग भी हैं, जहां पर 200 लोग, 2000 लोग हैं, 2000 वर्कर्स हैं, वहां पर अगर 100 लोग एक ट्रेड यूनियन बना रहे हैं तो उसको रजिस्टर किया जा सकता है। तो 10% या 100 वर्कर्स अगर एक ट्रेड यूनियन को ज्वाइन करेंगे तभी उसकी रजिस्ट्रेशन हो सकती है, नहीं तो उसकी रजिस्ट्रेशन नहीं हो सकती। Okay, a registered trade union of worker shall at all times continue to have not less than 10% of the workers or 100 workers, whichever is less. एक चीज यहाँ पर और बोल दी गई है, यहाँ पर यह बोल दिया गया कि अब रजिस्ट्रेशन तो हो गई, अब कल को रजिस्ट्रेशन होने के बाद सारे मेंबर उसको छोड़कर चले गए तो उसकी रजिस्ट्रेशन कैंसिल भी हो सकती है। तो रजिस्ट्रेशन मेंटेन करने के लिए भी ये बोल दिया कि कम से कम 10% या फिर 100 होने ही चाहिए, विच एवर इज लेस। और मिनिमम भी इसमें सेट कर दिया कि मिनिमम हर टाइम पर एक ऑर्गेनाइजेशन में 7 वर्कर होने चाहिए, हर टाइम पर 7 होने चाहिए। फॉर एग्जाम्पल मैं एक और एग्जाम्पल यहां पर ले लेता हूं, इसको हम एक बार इरेज कर देते हैं। अब फॉर एग्जाम्पल मैं आपको कहता हूं कि, कि एक ऑर्गेनाइजेशन है, एक एस्टेब्लिशमेंट है, उसमें 60 वर्कर हैं, उसमें कितने वर्कर हैं, 60, ठीक है। अब 60 वर्कर का 10% क्या हो गया, 6। तो आप कह दोगे कि सर कंडीशन जो है सेटिस्फाइड है तो इसको ट्रेड यूनियन की रजिस्ट्रेशन दे दो। तो यहाँ पर एक और पॉइंट लिख दिया गया कि मिनिमम 7 होने ही चाहिए। तो अब इसका 10% तो 6 है, पर इसमें कम से कम 7 लोग होने चाहिए तभी इसकी रजिस्ट्रेशन मेंटेन रहेगी, नहीं तो इसकी रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो जाएगी। तो 3 क्राइटेरिया, देखो लॉ में ना बातें कई बार घुमा फिरा के लिखी गई होती हैं तो हम समझ नहीं पाते, इसीलिए हम आपकी हेल्प यहाँ पर करने के लिए आते हैं, नहीं तो पढ़ने को कागज तो ऑनलाइन फ्री में अवेलेबल है, कहीं पर भी पढ़ लोगे। तो 3 चीजें इंपॉर्टेंट होगी, ध्यान से समझ लो। कम से कम 7 लोग होने चाहिए, ठीक है, कम से कम 10% और 100 होना चाहिए, ये दो कंडीशनें हैं, ठीक है। कम से कम 7 लोग ट्रेड यूनियन का पार्ट होने चाहिए और 10% और 100 वाली सिचुएशन भी सेटिस्फाई होनी चाहिए, ठीक है। अगर 100 वर्कर हैं तो 10% हो गए 10, वर्कर, तो कम से कम दस होने चाहिए। उस केस में आप ये नहीं कहोगे कि सर सात हो गए तो ट्रेड यूनियन का सर्टिफिकेट दे दो, नहीं, दस परसेंट वाला भी सेटिस्फाई करना है और सात वाला भी सेटिस्फाई करना है, दोनों कंडीशन सेटिस्फाई होनी चाहिए। ओके, तभी उसकी रजिस्ट्रेशन जो है वो मेंटेन की जाएगी। चलिए आगे बात करते हैं provisions to be contained in constitution. जो भी रूल्स होंगे, देखो जैसे जब कोई कंपनी इनकॉर्पोरेट होती है, कंपनी की इनकॉर्पोरेशन में हम क्या कहते हैं कि भाई उसका एमओयू है, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग है एक, ठीक है, एमओयू नहीं कहते उसको, सॉरी, उसको मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन कहते हैं, एमओए कहते हैं, ठीक है। वैसे ही ट्रेड यूनियन का भी एक कॉन्स्टिट्यूशन होएगा, एक रूल्स होएँगे, एक प्रॉपर गाइडलाइन वाली बुक होएगी कि हम इस ऑब्जेक्टिव के लिए ट्रेड यूनियन बना रहे हैं। तो उसमें क्या-क्या होना चाहिए जो ये रूल्स फ्रेम होंगे ट्रेड यूनियन के लिए। सबसे पहले ट्रेड यूनियन का नाम होना चाहिए कि क्या नाम वो रखना चाहते हैं, क्या ऑब्जेक्टिव है ट्रेड यूनियन का, किस लिए उसको इस्टेब्लिश किया जा रहा है, ठीक है। जो फंड होंगे ट्रेड यूनियन में वो फंड्स किस लिए यूज किए जा सकेंगे, ठीक है, वो भी उनको स्पेसिफाई करना पड़ेगा कि हाँ इन इन कामों के लिए हम अपने ट्रेड यूनियन के फंड्स को यूज करेंगे, ठीक है। ट्रेड यूनियन के जितने मेंबर्स होंगे उनकी लिस्ट उनको मेंटेन करनी पड़ेगी। उसमें यह भी होगा कि जो ऑर्डिनरी मेंबर्स हैं उनको भी एडमिट किया जाएगा इररिस्पेक्टिव ऑफ their craft और कैटेगरी। एक इंडस्ट्री के अलग-अलग क्राफ्ट के लोग होते हैं ना, एक इंडस्ट्री के अंदर, एक कंपनी के अंदर अलग-अलग क्राफ्ट के लोग काम कर रहे होते हैं, तो उनको भी एडमिशन देने की बात उसमें लिखी जाएगी, ठीक है। सब्सक्रिप्शन फीस क्या ली जाएगी मेंबर्स से, ट्रेड यूनियंस के जो मेंबर्स होंगे जो ज्वाइन करेंगे उनसे सब्सक्रिप्शन फीस क्या ली जाएगी वो भी उसमें इनको प्रोवाइड कराना होगा कि कितनी सब्सक्रिप्शन फीस वो कलेक्ट करेंगे। ओके, उसके अलावा the conditions under which any member shall be entitled to any benefit, कि क्या कंडीशंस होंगी कि ट्रेड यूनियन का कोई मेंबर है उसको कोई बेनिफिट मिलेगा। फॉर एग्जांपल कोई ट्रेड यूनियन अपने रूल्स में लिख दे कि अगर किसी भी वर्कर को इंजरी होती है तो ट्रेड यूनियन जो है उसका हॉस्पिटल का खर्चा उठाएगी, ठीक है। तो इस तरह की कंडीशंस जो है उनको मेंशन करनी पड़ेगी। एनुअल जनरल बॉडी मीटिंग कब हुआ करेगी ट्रेड यूनियन के मेंबर्स की, ठीक है। किस मैनर में जो एग्जीक्यूटिव है या जो ऑफिस बेयरर्स होंगे ट्रेड यूनियन के, जो लीडर्स होंगे ट्रेड यूनियन के, उनको कैसे चूज किया जाएगा, उनको कैसे सिलेक्ट किया जाएगा, ठीक है। और साथ ही साथ उसमें इन्हें ये भी लिखना होगा कि ये जो इलेक्शंस होंगे जिसमें ट्रेड यूनियन के लीडर्स को इलेक्ट किया जाएगा, ये कम से कम एक बार होने चाहिए हर तीन साल में, ठीक है। और किस तरह से कैजुअल वैकेंसीज हैं, जैसे भाई अकाउंट्स मेंटेन करने हैं तो उसके लिए अकाउंट्स का कोई बंदा चाहिए ट्रेड यूनियन में, तो उन सब की अपॉइंटमेंट कैसे की जाएगी, वो सारे प्रोसीजर भी इनको उसमें बताना होगा, ठीक है। फंड्स जो कलेक्ट होंगे उनकी सेफ कस्टडी कैसे मेंटेन की जाएगी, कैसे उनको रखा जाएगा, ये भी उसमें बताना होगा। The manner in which the trade union may be dissolved, अगर ट्रेड यूनियन डिसॉल्व की जाएगी तो उसका क्या प्रोसीजर होगा, उसका क्या प्रोसेस होगा, वो भी उनको इसमें सारा जो है मेंटेन करना होगा, बताना होगा अपने रूल्स के अंदर, ठीक है जी।
चलिए नेक्स्ट बात करते हैं incorporation of a registered trade union. अब एक बार ट्रेड यूनियन रजिस्टर हो गई तो वो इनकॉर्पोरेट होगी as a body corporate. As a body corporate जैसे आपकी कंपनीज होती हैं, कंपनीज भी क्या होती हैं, हम उनको बोलते हैं कि बॉडी कॉर्पोरेट होती है। हम ऐसा क्यों बोलते हैं? क्योंकि जो एक बॉडी कॉर्पोरेट है इसका एक नाम होता है, ठीक है, इसकी एक अपनी पहचान होती है, ठीक है, इसकी एक अपनी पहचान होती है, ये इंडिविजुअल से अलग बन जाती है। जैसे अगर कोई रजिस्टर्ड कंपनी होती है तो हम क्या बोलते हैं कि वो भाई वो एक लीगल एंटिटी है, वो एक लिविंग एंटिटी है, ठीक है। क्योंकि आप अगर अब आपने रिलायंस के ऊपर केस करना है, अगर आप रिलायंस के किसी प्रोडक्ट से सेटिस्फाइड नहीं हो, आप जियो से सेटिस्फाइड नहीं हो, तो आप रिलायंस के ऊपर केस करते हो, आप मुकेश अंबानी के ऊपर केस नहीं करते, क्योंकि मुकेश अंबानी और रिलायंस दो अलग-अलग चीजें हैं, ठीक है ना। तो वैसे ही जब ट्रेड यूनियन रजिस्टर हो जाएगी तो वो एक अलग एंटिटी बन जाएगी, ठीक है, उसका खुद का सक्सेशन होगा, ठीक है, वो किसी एक बंदे के रहने या मरने से नहीं चलेगी। अगर फॉर एग्जाम्पल आज किसी ने ट्रेड यूनियन बनाई तो एक वो बॉडी कॉर्पोरेट बन गई, कल को अगर वो नहीं भी रहा तो इलेक्शन होके दूसरा बंदा बनेगा उसका ट्रेड यूनियन का मेंबर, ठीक है। उस ट्रेड यूनियन की एक कॉमन सील होगी, उसकी पावर होगी कि वो अपने नाम से प्रॉपर्टी तक खरीद सके, ठीक है, प्रॉपर्टी अपने नाम से, यानी कि ट्रेड यूनियन के नाम से वो प्रॉपर्टी खरीदी जाएगी, ना कि आ, किसी इंडिविजुअल के नाम से। और वो जो प्रॉपर्टी है वो मूवेबल भी हो सकती है और इमूवेबल भी हो सकती है। ट्रेड यूनियन के पास राइट होगा कि वो किसी के साथ कॉन्ट्रैक्ट में एंटर कर सके, वो किसी के ऊपर केस भी कर सकती है और ट्रेड यूनियन के ऊपर भी कोई केस कर सकता है, ठीक है। तो बॉडी इनकॉर्पोरेट, बॉडी कॉर्पोरेट का ये मतलब हो जाता है, ठीक है जी। ओके, उसके बाद आपका जो Industrial Relations Code है उसमें एक बात और कह दी गई कि कुछ एक्ट्स जो रजिस्टर्ड ट्रेड यूनियंस के ऊपर अप्लाई नहीं करेंगे वो कौन से एक्ट्स हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट एमसीक्यू बन सकता है। Societies registration act 1860, cooperative society act 1912, multi state cooperative society act 2002, companies act 2013 and बाकी कोई भी लॉ जो कोऑपरेटिव सोसाइटी से रिलेटेड है किसी भी स्टेट में या सेंट्रल लेवल पर, ये सारे के सारे कानून जो हैं ट्रेड यूनियंस के ऊपर अप्लाई नहीं होंगे। बड़े अच्छे से इसको याद कर लेना, डायरेक्ट एमसीक्यू इसमें बन सकता है। चलो नेक्स्ट बात करते हैं ट्रेड यूनियंस की नेगोशिएटिंग यूनियन या नेगोशिएटिंग काउंसिल। तो एक नेगोशिएटिंग यूनियन या नेगोशिएटिंग काउंसिल का भी प्रोविजन जो है आपके Industrial Relations Code के अंदर रखा गया है। ये क्या है, इसको समझने की कोशिश करते हैं। तो ये बोला गया है कि जहां पर भी रजिस्टर्ड ट्रेड यूनियन है, जिस भी इस्टेब्लिशमेंट में रजिस्टर्ड ट्रेड यूनियन है, उस इस्टेब्लिशमेंट के एम्प्लॉयर या ओनर को एक नेगोशिएटिंग यूनियन या नेगोशिएटिंग काउंसिल बनानी है। अब नेगोशिएटिंग यूनियन क्या होता है? नेगोशिएटिंग यूनियन बेसिकली एक तरह से देखो ट्रेड यूनियन तो बहुत बड़ी एक ऑर्गेनाइजेशन होगी, ट्रेड यूनियन में तो हजारों एम्प्लॉयज हो सकते हैं, ठीक है। तो नेगोशिएटिंग यूनियन में बेसिकली एम्प्लॉयज होंगे जो नेगोशिएट करने का काम करेंगे एम्प्लॉयर के साथ। अब हजार के हजार लोग आकर तो नेगोशिएट नहीं कर सकते ना, तो नेगोशिएटिंग यूनियन एक तरह से एम्प्लॉयज की ही एक यूनियन होगी, ट्रेड यूनियन का स्मॉलर वर्जन जो बेसिकली एम्प्लॉयज के बिहाफ पर नेगोशिएट करेंगे एम्प्लॉयर से, ठीक है जी। अब जिन इस्टेब्लिशमेंट में सिर्फ एक ट्रेड यूनियन है, ठीक है, जिस इस्टेब्लिशमेंट में सिर्फ एक ट्रेड यूनियन है, तो उस केस में तो एम्प्लॉयर जो है उस ट्रेड यूनियन से एक नेगोशिएटिंग यूनियन बना लेगा, उसी ट्रेड यूनियन को नेगोशिएटिंग यूनियन डिक्लेयर कर देगा, ठीक है। उसमें फिर वो सीधा सीधा एम्प्लॉयज को बोल देगा कि अपनी ट्रेड यूनियन में से आप पाँच सात दस लोग चुन लो जो मुझसे नेगोशिएट करा करेंगे और वो आपकी नेगोशिएटिंग यूनियन होगी। अगर किसी ऑर्गेनाइजेशन में सिर्फ एक ही ट्रेड यूनियन है, जनरली जिस जहां पर जिन कंपनीज में सौ दो सौ तीन सौ एम्प्लॉयज होते हैं, पाँच सौ एम्प्लॉयज होते हैं, वहां पर बहुत ज्यादा ट्रेड यूनियंस नहीं होती, एक आध ट्रेड यूनियन ही होती है, ठीक है। अब बड़ी इंडस्ट्रीज हैं जैसे रिलायंस, टाटा, ये बहुत बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज हैं, यहाँ पर मल्टीपल ट्रेड यूनियंस होती हैं। जैसे बैंकिंग सेक्टर अगर आप देख लो, मल्टीपल ट्रेड यूनियंस होती हैं, ठीक है। तो अगर एक से ज्यादा ट्रेड यूनियन है तो उस केस में क्या होता है, जो जिस ट्रेड यूनियन के 51% या ज्यादा वर्कर रिप्रेजेंट कर रहा है, फॉर एग्जाम्पल हजार वर्कर हैं कि एस्टेब्लिशमेंट में, वहां पर दो ट्रेड यूनियंस हैं, एक ट्रेड एक ट्रेड यूनियन में आपके 510 मेंबर हैं और दूसरी ट्रेड यूनियन में 490 मेंबर हैं, तो fifty one fifty percent fifty one percent से ज्यादा किसके पास है, 51% से ज्यादा हैं आपके इस वाली ट्रेड यूनियन के पास। तो इस केस में एम्प्लॉयर क्या कह देगा, इस केस में एम्प्लॉयर कह देगा कि जो ट्रेड यूनियन के 51% या ज्यादा मेंबर्स हैं वो नेगोशिएटिंग यूनियन बनेगी वर्कर्स की, वो नेगोशिएट करेगी एम्प्लॉयर से, ठीक है। अब ऐसी भी एक ट्रेड यूनियन, ऐसी भी इंडस्ट्री हो सकती है जहां पर मल्टीपल ट्रेड यूनियंस हैं और किसी भी ट्रेड यूनियन के पास 51% से ज्यादा मेंबर्स नहीं है, ठीक है। किसी के फॉर एग्जांपल अगेन आप एग्जांपल ले लो, हजार वर्कर हैं, किसी के पास 100 हैं, किसी के पास 150 हैं, किसी के पास 200 हैं, किसी के पास 50 हैं, ऐसे है, किसी के पास भी 51% या 51% से ज्यादा नहीं है। तो उस केस में एक नेगोशिएटिंग काउंसिल बनेगी, उस केस में एक नेगोशिएटिंग काउंसिल बनेगी। अब नेगोशिएटिंग काउंसिल क्या होगा, डिफरेंट डिफरेंट ट्रेड यूनियंस में से मेंबर्स लिए जाएंगे कि भाई एक बंदा इस ट्रेड यूनियन से ले लो, एक बंदा इस ट्रेड यूनियन से ले लो, एक बंदा इस ट्रेड यूनियन से ले लो। लेकिन इसमें भी एक कंडीशन है, जो ट्रेड यूनियन से मेंबर्स अल्टीमेटली लिए जाएंगे, जो ट्रेड यूनियन से अल्टीमेटली रिप्रेजेंटेटिव्स लिए जाएंगे, वो ट्रेड यूनियंस एटलीस्ट 20% वर्कर्स को रिप्रेजेंट कर रही होनी चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने ऐसी ट्रेड यूनियंस उठा ली जिसमें 7 मेंबर हैं, किसी में 8 मेंबर हैं, किसी में 10 मेंबर हैं, किसी में 12 मेंबर हैं, ऐसी छोटी छोटी ट्रेड यूनियन से एम्प्लॉयर ने मेंबर उठा लिए एंड अल्टीमेटली उन कह दिया कि ये नेगोशिएटिंग काउंसिल है। नहीं, जिन भी ट्रेड यूनियन से रिप्रेजेंटेटिव्स उठाए जाएंगे, फाइनल स्ट्रेंथ उस उन उन ट्रेड यूनियंस की मिलाकर के कम से कम 20% वर्कर्स की होनी चाहिए, ओके, तभी उसको मान्य माना जाएगा।
अब नेगोशिएटिंग यूनियन और नेगोशिएटिंग काउंसिल ये तीन साल के लिए वैलिड होगी, इनके बनाए जाने के बाद तीन साल के लिए वैलिड होगी। ज्यादा से ज्यादा फाइव इयर्स तक इनका जो है टर्म एक्सपेंड किया जा सकता है, उसके अलावा इसको दोबारा एक्सपेंड नहीं किया जा सकता, इलेक्शंस कराने पड़ेंगे, दोबारा से आपको जो है कॉन्स्टिट्यूट करना पड़ेगा। Three years which can be extended to five years अगर एम्प्लॉयज और एम्प्लॉयर म्यूचुअली दोनों एग्री करते हैं, ठीक है, थ्री इयर्स और फाइव इयर्स। ओके, चलिए ये इंपॉर्टेंट है, इसमें से सवाल पूछा जा सकता है। चलो अगला, right of a minor to membership of trade union, क्या माइनर्स ट्रेड यूनियन को ज्वाइन कर सकते हैं? तो वेज कोड कहता है कि एनी पर्सन जिसकी 14 इयर्स की एज हो चुकी है और जो एम्प्लॉयड है नॉन हैजार्डस इंडस्ट्री में, क्योंकि हैजार्डस इंडस्ट्री में तो आप 14 से ऊपर के बच्चे को भी एम्प्लॉय नहीं कर सकते, हैजार्डस इंडस्ट्री में तो एज जो है वो 18 होती है, ठीक है। लेकिन अगर नॉन हैजार्डस इंडस्ट्री में कोई 14 साल का बच्चा या 14 से ऊपर का बच्चा जो है वो वहाँ पर वर्कर है और वो ट्रेड यूनियन को ज्वाइन कर सकता है like an any other ordinary member, ठीक है, उसके भी वही राइट्स होंगे, वही बेनिफिट्स होंगे एज अदर मेंबर्स, ठीक है। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, डायरेक्ट क्वेश्चन बनेगा। चलिए उसके बाद disqualification of office bearers of trade union, जो ट्रेड यूनियन के ऑफिस बियरर्स होंगे उनका डिस्क्वालिफिकेशन किस बिहाफ पे हो सकता है? सबसे पहले 18 साल की अगर एज नहीं है तो आप ऑफिस बियरर नहीं बन सकते। अब यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना, मेंबर और ऑफिस बियरर दो अलग अलग चीजें होती हैं। मेंबर होता है कि फॉर एग्जांपल आप नॉर्मल मेंबर बन गए, आप किसी क्लब के मेंबर हो। ऑफिस बियरर क्या होता है कि आप उस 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 क्लब को मैनेज कर रहे हो, आप उस क्लब की एडमिनिस्ट्रेशन में काम कर रहे हो, ठीक है। तो 14 साल से ऊपर का बच्चा मेंबर बन सकता है, लेकिन 14 साल से ऊपर का बच्चा जब तक वो 18 साल की उम्र का नहीं हो जाता वो ऑफिस बियरर नहीं बन सकता, वो एडमिनिस्ट्रेशन में नहीं जा सकता, ठीक है। अगर किसी भी मेंबर को जेल हुई है, अगर कन्विक्टेड है वो बाय अ कोर्ट, ठीक है, और वो मैटर जो है वो मॉरल टर्पिट्यूड या किसी भी वजह से उसको इंप्रिजनमेंट हुई है, तो वो उसका मेंबर नहीं बन सकता कम से कम पांच साल के लिए। फॉर एग्जाम्पल उसको जेल हो गई और जेल से छूट गया वो, तो जेल से छूटने के कम से कम पांच साल तक वो इसका मेंबर नहीं बन सकता, पांच साल के बाद वो बन सकता है ऑफिस बियरर, ठीक है। अगर जो ट्रिब्यूनल है उसने बोल दिया कि नहीं ये बंदा ऑफिस बियरर नहीं बनेगा तो उसको हटा दिया जाएगा। अगर कोई काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स का मेंबर है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स आप समझते हो ना, जो लोकसभा राज्यसभा में जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होते हैं या स्टेट लेजिस्लेचर में जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होते हैं, वो किसी ट्रेड यूनियन के मेंबर नहीं बन सकते। स्पेसिफिकली यहाँ पर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर लिखा गया है, यानी कि एमपी और एमएलए जो हैं ये इनको प्रोहिबिट नहीं किया गया है, एमपी और एमएलए को नहीं प्रोहिबिट किया गया है, सिर्फ काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को प्रोहिबिट किया गया है। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज है जो समझने वाली है, ठीक है। या फिर कोई भी व्यक्ति अगर वो कोई और ऑफिस ऑफ प्रॉफिट उस वो हैंडल कर रहा है तो उस केस में वो भी ऑफिस बेयरर नहीं बन सकता। अब आप कहोगे कि सर कोई नौकरी करने जा रहा है तो वो तनख्वाह तो ले रहा है वहां पर, ठीक है, और वो ट्रेड यूनियन में है तो फिर ऑफिस बेयरर बनेगा कौन? तो ये एक्सेप्शन है, ठीक है। अगर कोई वर्कर है वो वहां पर उस इंडस्ट्री में काम कर रहा है और उसको सैलरी मिल रही है तो उसको आप ऑफिस ऑफ प्रॉफिट में काम नहीं, काउंट नहीं करोगे, ठीक है जी।
चलिए उसके बाद डिस्प्यूट्स कैसे एडजुडिकेट किए जाएंगे ट्रेड यूनियन से रिलेटेड, तो सीधा सीधा कह दिया गया है कि कोई भी civil court other than the tribunal shall have the power to entertain any suit और other proceeding in relation to. अब जो हम पॉइंट्स देखेंगे, जो भी ये डिस्प्यूट होंगे इनमें कोई भी सिविल कोर्ट जो है इन्वॉल्व नहीं हो सकता एक्सेप्ट द ट्रिब्यूनल। अगर किसी ट्रेड यूनियन का दूसरी ट्रेड यूनियन के साथ पंगा है, लफड़ा है, तो सिविल कोर्ट नहीं देखेगा, ट्रिब्यूनल देखेगा। वन और मोर वर्कर्स जो ट्रेड यूनियन के मेंबर्स हैं, ठीक है, या ट्रेड यूनियन की रजिस्ट्रेशन से रिलेटेड या एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड, मैनेजमेंट से रिलेटेड, ऑफिस बियरर्स के इलेक्शन से रिलेटेड कोई भी इशू है तो वो भी ट्रिब्यूनल में जाएगा। One or more worker who are refused admission as member in the trade union, अगर कोई ट्रेड यूनियन जो है वो मना कर देती है कि हम इन लोगों को अपना मेंबर नहीं बनाएंगे, वैसा सा कुछ केस है तो भी वो ट्रिब्यूनल के पास जाएगा, ठीक है। Where a dispute is in respect of trade union which is a federation of trade unions and office bearers authorised in this behalf by the trade union, तो ऐसा भी कोई इशू है तो वो भी एडजुडिकेट जो है कोर्ट, सिविल कोर्ट नहीं करेगा, ट्रिब्यूनल ही करेगा। चलिए लास्ट बात करते हैं proportion of office bearers to be connected with industry, कि जो ऑफिस होल्डर्स हैं उनका प्रोपोर्शन कितना होना चाहिए जो इंडस्ट्री से डायरेक्टली कनेक्टेड है, बाहर वाले लोग नहीं, मतलब कि जो इंडस्ट्री से जो खुद वर्कर क्लास है वो कितना होना चाहिए। तो क्या कहता है कि अनऑर्गेनाइज सेक्टर में, सबसे पहले अनऑर्गेनाइज सेक्टर में जो ट्रेड यूनियंस अनऑर्गेनाइज सेक्टर में है वहां पर कहता है कि not less than half of the total number of the office bearers shall be person who are actually engaged और एम्प्लॉयड इन द एस्टैब्लिशमेंट, ठीक है। फॉर एग्जांपल किसी आ, कोई ट्रेड यूनियन है उसमें दस ऑफिस बेयरर हैं, दस लोगों का उन्होंने कहा है कि दस लोगों का ऑफिस होगा, तो क्या कहता है कि इन दस में से कम से कम पांच लोग डायरेक्टली इस इंडस्ट्री के अंदर काम कर रहे होने चाहिए, डायरेक्टली एम्प्लॉयड होने चाहिए, तभी ये वैलिड माना जाएगा अनऑर्गेनाइज सेक्टर में कम से कम पांच। अगर अनऑर्गेनाइज सेक्टर से अलावा जो बाकी के सेक्टर्स हैं, यानी कि जो ऑर्गेनाइज सेक्टर्स हैं, उस केस में क्या कहता है, देखो अब यहां पर थोड़ी सी लैंग्वेज कंफ्यूजिंग सी है। उस केस में क्या कहता है कि सिर्फ वन थर्ड मेंबर्स ऐसे हो सकते हैं और फाइव, वन थर्ड और फाइव जो बाहर के लोग हो सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल वंस अगेन मैं कहता हूं पंद्रह लोग हैं ऑफिस में, तो क्या कहता है कि पंद्रह का वन थर्ड, पंद्रह का वन थर्ड होता है फाइव। कह रहा है मैक्सिमम फाइव लोग जो हैं वो इंडस्ट्री के बाहर के हो सकते हैं या जो एक्चुअली एम्प्लॉयड नहीं है वो ऑफिस में ऑफिस बेयरर बन सकते हैं। बाकी के दस लोग जो हैं वो क्या होने चाहिए, वो डायरेक्टली एम्प्लॉयड होने चाहिए इंडस्ट्री के अंदर, ठीक है, वो इंडस्ट्री का पार्ट होने चाहिए। ऑलराइट, समझ गए। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं दोबारा केस ले लूं, इक्कीस लोग हैं, ठीक है, इक्कीस लोग हैं, ऑर्गेनाइज सेक्टर की मैं बात कर रहा हूं, तो इसका वन थर्ड कितना हो गया, वन थर्ड हो गया सेवन, ठीक है। लेकिन क्या कहा है, वन थर्ड और फाइव, तो इस केस में क्या हो जाएगा, सिर्फ पांच लोग, मैक्सिमम पांच लोग हैं जो अलाउड होंगे बाहर से जो आ सकते हैं, जो किसी और एरिया में है, फॉर एग्जांपल कहीं बाहर से कोई एक्सपर्ट्स हैं जो ऑफिस बेयरर बन सकते हैं, फॉर एग्जांपल कोई ट्रेड यूनियन कह देती है कि यार हमें बाहर से एक्सपर्ट चाहिए, हमें कोई सीए चाहिए, ठीक है, तो उनको लेकर आया जा सकता है, लेकिन ये स्ट्रेंथ के टारगेट्स जो हैं आपको फॉलो करने पड़ेंगे। अनऑर्गेनाइज सेक्टर में कम से कम आधे लोग जो हैं वो होने चाहिए आपके, अ, इंडस्ट्री के। और अगर मैं इसको दूसरे तरीके से डिफाइन करूं, जो ऑर्गेनाइज सेक्टर है उसमें कम से कम 2/3 लोग होने चाहिए जो आपके इंडस्ट्री के लोग होने चाहिए, ठीक है। और अनऑर्गेनाइज में हाफ, वन बाय टू, और, अ, ऑर्गेनाइज सेक्टर में कितना, टू बाय थ्री। याद रखना इसको अच्छे से, ओके। चलिए, alright, now recognition of the trade union at central and state level. अब आपने देखा होगा कई जो ट्रेड यूनियंस है, काफी बड़ी ट्रेड यूनियंस है, जैसे हम बात करते हैं, अ, भारत मजदूर संघ, ये सारी ट्रेड यूनियंस जो है इनको कहा जाता है सेंट्रल ट्रेड यूनियंस, ठीक है। तो इससे रिलेटेड प्रोविजन देख लेते हैं। तो अगर सेंट्रल गवर्नमेंट को ऐसा लगता है कि कोई एक ट्रेड यूनियन है या कोई फेडरेशन ऑफ ट्रेड यूनियंस है जहां पर मल्टीपल ट्रेड यूनियंस आपस में ज्वाइन हुई हुई हैं, ठीक है, और ऐसी ट्रेड यूनियन काफ़ी बड़ी ट्रेड यूनियंस हैं जिनको सेंट्रल ट्रेड यूनियन रिकॉग्नाइज किया जा सकता है सेंट्रल लेवल पर, तो उस केस में सेंट्रल गवर्नमेंट जो है ये ऐसा ऑर्डर पास कर सकती है। जैसे बड़ी-बड़ी ऑर्गेनाइजेशन जैसे बैंकिंग सेक्टर है या बड़े किसान, अ, जो संगठन है, वहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट बोल सकती है कि हाँ जी ये सेंट्रल ट्रेड यूनियन है। तो अगर सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ कोई भी नेगोशिएशन करनी है एम्प्लॉयज़ के बिहाफ पे, तो वो सेंट्रल ट्रेड यूनियंस जो है नेगोशिएट करती हैं। सिमिलरली स्टेट लेवल पर भी, अ, यही सेम, अ, जो है स्टेटमेंट चलता है, बस सेंट्रल गवर्नमेंट की जगह आप वहां पर क्या यूज कर दोगे, स्टेट गवर्नमेंट, ठीक है। पीडीएफ मिल जाएगा, इसको आराम से रीड कर लेना, ज्यादा इसमें कुछ टेंशन वाली बात नहीं है, ओके, ऑलराइट। तो चलिए इस वीडियो के लिए दोस्तों इतना ही था। आई होप आपको काफ़ी चीज़ें सीखने को मिली होंगी और काफ़ी इंपॉर्टेंट, अ, ये वाला पार्ट है आपका, इसमें से क्वेश्चंस आप एक्सपेक्ट कर सकते हो क्योंकि एक तो लेटेस्ट है, अभी 2020 सितंबर में ही आपका Industrial Relations Code आया है, ठीक है। फिर भी किसी को कोई भी डाउट हो तो आप जो है, अ, कमेंट सेक्शन में तो पोस्ट कर ही सकते हैं। उसके अलावा आप व्हाट्सएप कर सकते हैं nine zero four one two double four six eight nine पर, या फिर आप, अ, मेल कर सकते हैं SEEKSHIT at the rate Gmail dot com पर। और अब स्क्रीन पर आपके साइड में आप देख रहे होंगे कि, अ, बाकी की प्लेलिस्ट भी आ गई हैं, चाहे वो गैप की प्लेलिस्ट है, अ, या फिर वो सोशल सिक्योरिटी के एमसीक्यूज़ की पेस्ट, अ, प्लेलिस्ट है, हिस्ट्री के, अ, फ्रीडम स्ट्रगल की प्लेलिस्ट है, कंप्यूटर्स की प्लेलिस्ट है, तो वो भी आप देखिए epfo के एग्जाम के लिए आपको काफ़ी बेनिफिशियल रहेंगी। अगर कोई और सजेशन है तो वो भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर पोस्ट कीजिएगा। तो मिलेंगे अगले लेक्चर में, तब तक के लिए all the best and bye bye.